नमस्कार, Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। आपने वो क्वेश्चन तो देखे होंगे ना जिसमें एसर्शन और रीजनिंग होते हैं और उसमें चार विकल्प दिए होते हैं, जिसमें ये बात कही जाती है कि ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। फिर दूसरा विकल्प ये होता है कि ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। फिर तीसरा विकल्प ये होता है कि ए सही है, आर गलत, और चौथा विकल्प ये होता है कि ए गलत है और आर सही। ठीक इसी तरह मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं जो एसर्शन और रीजनिंग पर आधारित है। एसर्शन यानी कि कथन, वह यह है कि जर्मन नौसेना अध्यक्ष ने हाल ही में अपना इस्तीफा दिया और कारण आर कि ukraine संकट पर अमेरिकी राष्ट्रपति की प्रतिक्रिया का परिणाम है। अब इसका जवाब खोजना है और जवाब खोजने के लिए चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ukraine की सीमा पर एक लाख रूसी सैनिक खड़े हैं। इस बात ने अमेरिकी राष्ट्रपति को डरा दिया और अमेरिकी राष्ट्रपति को यह आशंका घर करने लगी कि कहीं रूस ukraine पर आक्रमण ना कर दे। तो अमेरिकी राष्ट्रपति ने अपनी प्रतिक्रिया दी। क्या प्रतिक्रिया दी? कि अगर रूस ने ukraine पर हमला किया तो वह रूस पर प्रतिबंध लगा देगा और एक ऐसा प्रतिबंध लगाएगा जो 2014 के प्रतिबंध से भी कड़े होंगे। तो इसका मतलब है कि 2014 में भी अमेरिका ने रूस पर प्रतिबंध लगाए थे। जी हां, लगाया था। और वह प्रतिबंध जो लगाया गया था उसका कारण था रूस के द्वारा ukraine का एक प्रांत जिसका नाम क्रीमिया है उसको ukraine से छीन लेना। अब जब अमेरिका के द्वारा रूस पर प्रतिबंध लगाए गए तो क्या उसका कोई परिणाम भी निकला? हां, बेशक परिणाम निकला। परिणाम यह निकला कि रूस का विदेशी मुद्रा भंडार जो 2014 में प्रतिबंध लगाने से पहले साढ़े पांच सौ मिलियन डॉलर था, वह प्रतिबंध लगाने के बाद के दो सालों में घटकर साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर हो गया। अब इस स्थिति का सामना जब रूस ने किया तो रूस को नेतृत्व देने वाले वहां के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने इसे सीख ली। और सीखने का मतलब यहां पर यह है कि उन्होंने रूस के निर्यात को तेल और गैस तक सीमित कर दिया।
और तेल और गैस तक सीमित करने के कारण अगर अमेरिका और रूस पर प्रतिबंध लगाता भी है तो उससे रूस को कोई खास नुकसान नहीं होगा, उल्टा या अमेरिका के लिए सरदर्द साबित हो जाएगा। वह क्यों? वह इसलिए कि रूस के द्वारा जो अपने निर्यात की निर्भरता तेल और गैस पर की गई है, उससे ना केवल रूस के विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी हुई है, जो बढ़कर साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है, वहीं अमेरिका का साझेदार पश्चिमी यूरोपीय देश, इन पश्चिमी यूरोपीय देशों के गैस की 40% निर्भरता रूस पर है। तो अब आप ये बताइए कि अगर बाइडेन रूस पर प्रतिबंध लगाते हैं तो इसका प्रभाव रूस पर पड़ेगा या यूरोप पर पड़ेगा? बेशक इसका प्रभाव किस पर पड़ेगा? यूरोप पर पड़ेगा। उनके समक्ष ऊर्जा संकट की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। वहीं रूस ने एक काम और भी किया कि रूस के पास जो विदेशी मुद्रा भंडार पड़े हैं उसमें से ज्यादातर को उसने सोने में परिवर्तित कर दिया है, मतलब गोल्ड में कन्वर्ट कर दिया है। अब जो अमेरिका रूस पर प्रतिबंध लगाने की बात कर रहा है, उसी अमेरिका से जब यह पूछा गया कि क्या अगर रूस Ukraine पर हमला करता है या रूस की जैसी कार्रवाई चल रही है उसे देखते हुए क्या अमेरिका रूस को स्विफ्ट से बाहर कर देगा? स्विफ्ट पूरा नाम है society for world wide inter bank financial telecommunication. यह एक ऐसा नेटवर्क है जिसका प्रयोग अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट को सेंड मतलब भेजने में और उसको रिसीव या प्राप्त करने में किया जाता है। तो कुल मिलाकर स्विफ्ट है क्या? इंटरनेशनल पेमेंट नेटवर्क है। जब अमेरिका से यह बात पूछी गई कि क्या वह रूस को स्विफ्ट से बाहर करेगा, तो अमेरिका ने कहा कि नहीं, वो ऐसा नहीं करेगा। आखिर क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर अमेरिका स्विफ्ट से रूस को बाहर करता है तो फिर रूस चाइना की तरफ जाएगा, क्योंकि चाइना खुद इंटरनेशनल पेमेंट नेटवर्क का विकास कर रहा है जिसका नाम है Chinese cross border inter bank payment system. तो इससे नुकसान किसको होगा? इससे नुकसान होगा खुद अमेरिका को, क्योंकि रूस अगर चाइना की तरफ जाएगा तो जो इंटरनेशनल पेमेंट नेटवर्क है उसकी व्यापकता विश्व में बढ़ सकती है। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि जिस प्रतिबंध की बात अमेरिकी राष्ट्रपति के द्वारा की गई उसका कोई भी मजबूत आधार नहीं है। Ukraine संकट के इस दौर में अमेरिका के विदेश मंत्री यानी कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और रूस के विदेश मंत्री की आपस में बैठक हुई। उस बैठक में रूस के विदेश मंत्री ने अमेरिका के विदेश मंत्री को यह आश्वासन दिया कि रूस निकट भविष्य में Ukraine पर कोई हमला करने वाला नहीं है।
इस आश्वासन के बावजूद भी अमेरिका ने ukraine में आर्म सप्लाई की, मतलब मिलिट्री एड दिया। अब इसके पीछे की क्या कहानी है, शायद आपको सुनकर आश्चर्य लगे। कहानी यह है कि जो बाइडेन, जो अपने राष्ट्रपति के इस शासनकाल का एक वर्ष पूरा करने वाले हैं, तो एक वर्ष पूरा करने के उपलक्ष्य में प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे कई तरह के सवाल किए गए। उसी सवाल में से एक सवाल यह था कि अमेरिका के द्वारा रूस के विरुद्ध ukraine में कोई कार्य क्यों नहीं किया जाता है? क्या रूस कोई कार्य करेगा तभी अमेरिका कोई स्टेप उठाएगा? शायद यही वो वजह है कि रूस के द्वारा आश्वासन मिलने के बावजूद भी अमेरिका के द्वारा मिलिट्री एड दिया गया ukraine को। ठीक, अब मामला यहां पर यह है कि अमेरिका के द्वारा ukraine को नाटो में शामिल करने की बात हो रही है। कोई भी देश नाटो में अगर शामिल होना चाहता है तो उसे तीन शर्तों का पालन करना होगा। पहला ये कि वहां करप्शन या भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, दूसरा कि उसकी सेना काफी मजबूत होनी चाहिए, और तीसरा किसी देश के साथ उसका सीमा विवाद नहीं होना चाहिए। अब इन तीनों शर्तों पर अगर हम ukraine की परीक्षा करें, उसका परीक्षण करें, तो हम ये देखते हैं कि ukraine में भ्रष्टाचार चरम पर है, नंबर एक। नंबर दो, ukraine की सेना उतनी मजबूत नहीं है, और नंबर तीन, क्रीमिया के मामले में ukraine का सीमा विवाद खुद रूस के साथ चल रहा है। तो फिर ukraine को किस आधार पर अमेरिका नाटो में शामिल करना चाहता है? आगे और कहानी देखिए कि अमेरिका ने ukraine की मदद तो की ही, सैन्य मदद की मैं बात कर रहा हूं, वहीं एस्टोनिया को यह बात कहा कि वो आर्म्स एक्सपोर्ट करे ukraine को। एस्टोनिया जो आर्म्स को एक्सपोर्ट करने जा रहा था, उसके लिए जरूरी था कि उसे germany रास्ता दे या मार्ग दे, लेकिन germany ने एस्टोनिया को आर्म्स एक्सपोर्ट करने के लिए कोई रास्ता नहीं दिया। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि ऐतिहासिक रूप से germany रूस से पिट चुका है और दोबारा पिटने की उसकी कोई इच्छा नहीं है। इन सभी मामलों में आखिर रूस क्या चाहता है? रूस यह चाहता है कि नाटो का प्रसार इस तरीके से नहीं किया जाना चाहिए कि यह रूस में राजनीतिक अस्थिरता का कोई बड़ा कारक बने, कोई बड़ा फैक्टर बने। अब इस बीच में एक रोचक घटना घट गई। वह क्या? वह यह घटना घटी कि जर्मन नौसेना प्रमुख एडमिरल kay achim schonbach Bharat की यात्रा पर आए थे। उनकी एक वीडियो आई, वो लीक्ड वीडियो है, मतलब उस वीडियो को लीक किया गया है। इस वीडियो में यह देखा जा रहा है कि वो मनोहर पारिकर रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान यानी कि Manohar Parrikar institute for defence studies and analysis में यह बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि क्रीमिया ukraine के हाथ से निकल चुका है और अब इसे वापस नहीं लिया जा सकता। इसी बीच उनसे यह सवाल किया गया कि क्या रूस वास्तव में ukraine को अपने देश में मिलाना चाहता है? तो उन्होंने कहा कि यह बकवास है, सही तो यह है कि पुतिन दबाव बना रहे हैं ताकि Ukraine नाटो से अपनी दूरी बना ले। पूर्व जर्मन नवल चीफ के अनुसार रूस और खासकर पुतिन पश्चिमी देशों से सम्मान चाहते हैं जिसके वे हकदार हैं। अब आप जरा यह सोचिए कि germany के नौसेना अध्यक्ष के द्वारा यह जो बात कही गई, इस बात का असर अमेरिकी राष्ट्रपति पर क्या हुआ होगा। उनका मन और दिल दोनों भारी हो गया होगा और इसी का परिणाम निकला है कि उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। अब जो सवाल मैंने आपसे शुरुआत में की थी, शायद उसका जवाब आपने ढूंढ लिया होगा। अगर आपने जवाब ढूंढ लिया है तो कमेंट सेक्शन में हमें बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आपसे फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.